नमस्कार, मैं Anant Vishwendra Singh, आपका अपने इस YouTube चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में आपको पूरे तथ्यों के साथ जानने को मिलेगा कि कश्मीरी हिंदुओं पर अत्याचारों का श्री राम जन्मभूमि आंदोलन से क्या संबंध है, कैसे कश्मीर घाटी को हिंदू विहीन करने के लिए 1965 से प्रयास शुरू हुए और कैसे वो प्रयास प्रधानमंत्री राजीव गांधी के समय दिनांक 19 जनवरी 1990 को हिंदुओं का मजहबी कत्लेआम, बलात्कार, आगजनी, पलायन के साथ चरम पर पहुंचा। The Kashmir Files में वहां के हिंदुओं का दर्द देखकर 19 जनवरी 1990 का काला दिन तो हमें याद हो गया है, लेकिन इस काले दिन की पटकथा 25 वर्ष पहले से कैसे लिखी गई, किसके कारण लिखी गई, वह कैसे लागू हुई, इन सबको जानना इसलिए भी बहुत ज़रूरी है जिससे फिर वैसा काला दिन हमारे सामने ना आए। चलिए शुरुआत करते हैं। कश्मीरी हिंदुओं पर अत्याचार और पलायन की पटकथा 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध के तुरंत बाद लिख दी गई थी। ध्यान रखिए कि 1965 का युद्ध जम्मू कश्मीर को भारत से अलग करके पाकिस्तान में मिलाने के लिए ही लड़ा गया था। इस युद्ध में पाकिस्तान ने पहल करते हुए पहले हमला किया था और भारत ने पाकिस्तान की जबरदस्त मार लगाई थी। देखिए, आप पूरी टाइमलाइन को ठीक से समझिएगा, तभी आपको ये The Kashmir Files का जो अत्याचार है उसकी पृष्ठभूमि समझ में आएगी। इस हार से बौखलाए पाकिस्तान ने 1965 में ही पाक अधिकृत कश्मीर में अमातुल्ला खान और Maqbool bhat, इस नाम को याद रखिए, Maqbool bhat, ये बार बार आएगा और लास्ट तक आएगा इस वीडियो में, ये बड़ा महत्वपूर्ण नाम है इसमें। तो ये Maqbool bhat के नेतृत्व में नेशनल लिबरेशन फ्रंट नाम के अलगाववादी आतंकी संगठन का गठन किया। जून 1966 में Maqbool bhat पूरी आतंकी ट्रेनिंग लेकर पाकिस्तान से पूरी आतंकी ट्रेनिंग ली उसने और उस ट्रेनिंग को लेकर नियंत्रण रेखा पार करके भारतीय हिस्से वाले कश्मीर में दाखिल हुआ और आने के केवल छः सप्ताह के अंदर उसने एक सीआईडी के सब इंस्पेक्टर थे अमरचंद, उनकी हत्या कर दी और पकड़ा भी गया। इस हत्या के केस में अगस्त 1968 में Maqbool bhat को तत्कालीन सेशन जज नीलकंठ गंजू ने फांसी की सजा सुनाई। ये वही नीलकंठ गंजू हैं जिन्हें तीन आतंकवादियों ने 4 नवंबर 1989 को Maqbool bhat की मौत का बदला लेने के लिए सरे बाजार गोली गोली से उड़ाकर हत्याओं का दौर शुरू किया था। बहरहाल, इस ये बीच में मैंने आपको बता दिया, सिलसिले से ही समझते हैं तो ठीक रहेगा।
तो अगस्त 1968 को फांसी की सजा पाने के बाद केवल तीन चार महीने ही Maqbool bhat जेल में रहा और उसके बाद वो जेल तोड़कर नियंत्रण रेखा के पार भाग गया। इसके बाद 1976 में वो फिर लौटा और बैंक डकैती के प्रयास में उसने बैंक मैनेजर, एक बैंक मैनेजर थे जो उस बैंक में जिसमें डकैती डालने गया था, उनकी हत्या कर दी और फिर से पकड़ा गया और इस हत्या में भी उसे फांसी की सजा हुई। ऐसी स्थिति में जब वो दोबारा फांसी की सजा हो गई और वो दोबारा जेल चला गया तो उसकी सजा, उसकी जो सुरक्षा थी वो भी बहुत कड़ी कर दी गई और ऐसी स्थिति में उसके जो संगी साथी थे आतंकवादी, वो सब इंग्लैंड भाग गए। वहाँ उन्होंने jammu kashmiri libration front बनाया और इसी संगठन की एक शाखा नेशनल लिबरेशन आर्मी ने Maqbool bhat की रिहाई के लिए, Maqbool bhat जो जेल में था उसकी रिहाई की मांग करते हुए फरवरी 1984 के शुरुआत में इंग्लैंड में भारतीय उच्चायुक्त रविंद्र महात्रे का अपहरण कर लिया। आतंकियों ने इंग्लैंड से ही Maqbool bhat की रिहाई की मांग की। तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की सरकार ने उनकी मांग नहीं मानी तो आतंकियों ने रविंद्र महात्रे की हत्या कर दी। इंग्लैंड में आतंकवादियों द्वारा रविंद्र महात्रे की हत्या के तुरंत बाद इंदिरा गांधी सरकार हरकत में आई और 11 फरवरी 1984 को तिहाड़ जेल में Maqbool bhat को फांसी पर लटका दिया गया। आपको आश्चर्य होगा कि Maqbool bhat की फांसी होने का समाचार पाकर जब जम्मू कश्मीर में ये समाचार पहुंचा तो वहां कोई हलचल नहीं हुई, किसी के कान पर जू नहीं रह गई, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ा। यानी उस समय तक इन आतंकी गतिविधियों के प्रति कश्मीर की आम जनता में कोई रुचि नहीं थी। उस समय Farook Abdullah जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री थे। केवल पाँच छः महीने के बाद एक जबरदस्त राजनीतिक उथल-पुथल में Farook Abdullah के निकट के रिश्तेदार गुलाम मोहम्मद शाह, जिन्हें गुल शाह भी कहा जाता है, उन्होंने Farook Abdullah को राजनीतिक पटखनी दी और प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के समर्थन से 2 जुलाई 1984 को प्रदेश के मुख्यमंत्री बन गए। गुल शाह एक कमजोर व्यक्ति थे, कमजोर मुख्यमंत्री थे, लेकिन पांच वक्त के नमाजी मुख्यमंत्री थे। अपनी ताकत और इस्लाम की सेवा करने के नाम पर वे अलगाववादी आतंकी ताकतों के हाथों में खेलने लगे। उन्होंने अपने एक वर्ष और सात महीने के मुख्यमंत्री काल में केवल एक बड़ा निर्णय किया, वो ये कि उन्होंने जम्मू के न्यू सिविल सेक्रेटरिएट एरिया में स्थित एक बहुत प्राचीन मंदिर परिसर के भीतर नमाज पढ़ने के लिए एक मस्जिद बनाने की अनुमति दे दी। जम्मू कश्मीर के हिंदुओं ने इसका भारी विरोध किया, जबरदस्त विरोध किया, जबरदस्त धरने प्रदर्शन और ज्ञापन दिए गए। ये याद रखिएगा कि मंदिर परिसर में मस्जिद निर्माण हो रहा, मस्जिद का निर्माण हो रहा था। मुख्यमंत्री गुलशाह कुछ सुनने को तैयार नहीं थे। हर बार वे कहते थे कि मुसलमान होने के नाते यह उनका फर्ज है, यानी मंदिर परिसर में मस्जिद का निर्माण निर्माण कराना उनका पहला फर्ज था।
31 अक्टूबर 31 अक्टूबर 1984 को प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की दुखद हत्या हो गई और उनके बेटे राजीव गांधी प्रधानमंत्री बन गए। अब मुख्यमंत्री गुल शाह ने गैर राजनीतिक प्रधानमंत्री राजीव गांधी से दोस्ती गहरी करनी शुरू की और काफ़ी हद तक वे सफल भी रहे। कहा जाता है कि प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पहल पर ही फरवरी 1986 में श्री राम जन्मभूमि बाबरी ढांचे पर लगे ताले को फैजाबाद के जिला जज द्वारा खोला गया और हिंदुओं को वहां पूजा अर्चना करने की अनुमति दी गई। कब? फरवरी 1986 में। ठीक, ये याद रखिए। ये निर्णय सुनते ही मुख्यमंत्री गुलशाह श्रीनगर पहुंचे और अपने सभी मुल्ला मौलवियों, अलगाववादियों को के साथ संपर्क किया, उन्हें इकट्ठा किया और वहां से एक नारा निकला, इस्लाम खतरे में है। बस फिर क्या था, जम्मू सेक्रेटरीट के मंदिर परिसर में मस्जिद निर्माण का विरोध कर रहे हिंदुओं से बदला लेने का मौका अलगाववादियों को मिल गया। मुख्यमंत्री सीधे समर्थन कर ही रहे थे। परिणाम हुआ, कश्मीर में अनंतनाग सहित आठ जिलों में हिंदुओं के घरों की जबरदस्त लूट, मंदिरों में तोड़फोड़ और आगजनी शुरू हो गई। करीब 500 घर और दुकानें लूटे गए, 300 परिवारों को उजाड़ दिया गया। मारपीट और महिलाओं से बदतमीजियों की सैकड़ों घटनाएं घटी। ये सब गूगल पर मौजूद है। मैंने अपनी कश्मीर यात्रा के दौरान अनंतनाग में कश्मीरी हिंदुओं के जले घरों को स्वयं देखा है। ये बहुत दर्दनाक था। ये दंगे कश्मीर दंगे, ये अनंतनाग दंगों के नाम से इतिहास में दर्ज हैं। आप गूगल सर्च करके इनके बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। मौका मिलते ही Maqbool bhat के चेलों ने अपना एजेंडा लागू करना तुरंत शुरू कर दिया। 6 मार्च 1986 को गुल शाह को हटाकर गवर्नर शासन जम्मू कश्मीर कश्मीर में लगाया गया। तब स्थिति कुछ मामूली सी कंट्रोल में आई, लेकिन 18 अप्रैल 1986 को शारजाह में भारत पर पाकिस्तान की जीत का जश्न मनाते हुए पूरे कश्मीर घाटी में एक बार फिर कश्मीरी हिंदुओं पर जबरदस्त आक्रमण हुआ। उनके घरों को तोड़ा गया, उनके घरों पर पत्थर फेंके गए, सड़क पर चलते हुए हिंदुओं को मारपीट, उनके साथ मारपीट की गई। ठीक नौ माह बाद राजीव गांधी और Farook Abdullah के बीच एक पैक्ट हुआ। उसके तहत एक बार फिर Farook Abdullah ने 7 नवंबर 1986 को मुख्यमंत्री की कुर्सी संभाली। 86 आ गया। इसके बाद 1987 से उन्होंने भी, माने मुख्यमंत्री Farook Abdullah भी खुद को गुल शाह से बड़ा मुसलमान और पाकिस्तान परस्त सिद्ध करने की योजना पर काम करने लगे और घाटी में हिंदुओं को बचाने के लिए उन्होंने तिनका भी नहीं हिलाया।
इसी के साथ वर्ष आ गया 1989। इस वर्ष तो मुख्यमंत्री Farook Abdullah ने सारी हदें पार कर दी, जब घाटी में हिंदुओं को ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान में आईएसआई द्वारा ट्रेंड करके भेजे गए 70 आतंकवादियों के पूरे समूह को उन्होंने छुड़वा दिया। इन 70 आतंकवादियों को जम्मू कश्मीर पुलिस ने पकड़ा था। ये याद कर लीजिए, आईएसआई ने 70 आतंकवादियों का पहला बैच 1989 में जम्मू कश्मीर भेजा था। जम्मू कश्मीर पुलिस ने सभी को पकड़ लिया था और मुख्यमंत्री Farook Abdullah ने उन सभी को छुड़वा दिया था। है ना गजब की बात, विश्वास नहीं हो रहा, लेकिन ये सच है। देखिए, ये इंडो, इंडिया टुडे की ये रिपोर्ट है। इन 70 आतंकवादियों में से आगे चलकर कई आतंकवादी आतंकवादी संगठनों के बड़े कमांडर बने। इनमें से कुछ नाम ये हैं आपके सामने। इन 70 आतंकवादियों को छोड़ने की जानकारी पूर्व डीजीपी शेषपाल वैद ने अभी हाल में एक ट्वीट करके दी है। माना जाता है कि इन्हीं 70 आतंकवादियों के गुर्गों ने ही Maqbool bhat, जिसका जिक्र शुरू में मैंने किया था, उसको फांसी की सजा देने वाले जज नीलकंठ गंजू की हत्या करके कश्मीरी हिंदुओं के कत्लेआम का दौर शुरू किया, जो 19 जनवरी 1990 को अपने चरम पर पहुंचा और जिसका दर्द पूरे 32 वर्ष बाद, 32 साल बाद The Kashmir Files के कारण पूरा देश महसूस कर रहा है। यदि आपने यह फिल्म अभी तक नहीं देखी तो ज़रूर देखें। इस वीडियो से आपकी जानकारी बढ़ी हो तो इस वीडियो को अपने मित्रों, अपने जानकारों के बीच शेयर अवश्य करें। अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। अपना और अपनों का ख्याल रखें। नमस्कार।